हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रेम शुक्ला, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। तो फ्रेंड्स, अभी जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं पोर्ट्रेट ब्रश एडिटिंग, इस तरह का आप कैसे अपने फ़ोटो का कर सकते हो, मैं आज आपको इस वीडियो में इसी का ट्यूटोरियल बताने वाला हूं। तो इसके लिए हम Pixellab ऐप का यूज़ करेंगे। अगर आपके फ़ोन में Pixellab ऐप नहीं है तो गूगल प्ले स्टोर से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपको ऐप को ओपन कर लेना है। ऐप को ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। इसके बाद आपको ये जो न्यू टेक्स्ट है इसको डिलीट करना है। तो आपको यहाँ ऊपर की तरफ डिलीट वाले आइकन पर क्लिक करके ओके पर क्लिक कर देना है, तो ये डिलीट हो जाएगा। अब इसके बाद आपको यहाँ पर ये जो एक ही राइट साइड वाले में जो ऑप्शन दिख रहा है आपको इसमें जाना है। यहाँ पर आपको ड्रा का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से आप कलर सेलेक्ट कर सकते हो अपने पेन का, तो हम वाइट कलर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद इसका जो जो पेन साइज़ है इसको हमको बढ़ाना है, तो इसका पेन साइज़ हम 27 कर देते हैं। तो इसका पेन साइज़ हम 27 कर देते हैं। उसके बाद स्मूथनेस 24% ही आपको रहने देना है। उसके बाद मैं जैसे यहाँ पर ड्रॉ कर रहा हूँ आपको भी इसी तरह से ड्रॉ कर लेना है, जैसा भी आप बनाना चाहते हो। तो आपको इसको एकदम आराम आराम से अच्छे से ड्रॉ कर लेना है। तो इसको हम नीचे की तरफ भी अब ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये हमारा पूरा ड्रॉ हो गया है, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर टिक पर क्लिक कर देना है ड्रॉ हो जाने के बाद। अब आपको यहाँ पर नीचे की तरफ जाना है। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा टेक्सचर का, आपको इस टेक्सचर वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पर आपको गैलरी वाले आइकन पर क्लिक करना है। तो यहाँ से आपको आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। यहाँ से आपको फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी फ़ोटो का आप बनाना चाहते हो। उसके बाद आपको टिक पर क्लिक कर देना है। तो अब ये यहाँ पर आ गया। इसको जूम या जूम आउट या जूम इन करने के लिए आप यहाँ से इसका स्केल बढ़ाओगे तो ये जूम होने लगेगा। तो हम इसका स्केल इस तरह से छोटा भी आप कर सकते हो। तो इसका स्केल हम 100% ही रहने देते हैं। उसके बाद आपको टिक पर क्लिक कर देना है। अब इतना करने के बाद आपको यहाँ पर इसका नीचे की तरफ आपको जाना है। यहाँ पर सबसे पहले हम इसका कलर में जाते हैं और इसका बैकग्राउंड हम चेंज कर लेते हैं। तो इसका बैकग्राउंड अभी ग्रेडियंट पर सेलेक्ट था, आपको कलर पर सेलेक्ट करना है और यहाँ से आप कोई भी कलर सेलेक्ट कर सकते हो, लेकिन मैं वाइट ही रिकमेंड करूँगा। तो आपको वाइट सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको फिर से लेफ़्ट साइड वाले आइकन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको नीचे की तरफ जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा शैडो का, आपको शैडो वाले ऑप्शन में जाकर इसको अनेबल्ड कर देना है। इसको अनेबल्ड करने के बाद इसका जो ब्लर रेडियस है आपको इसको कम करना है। तो इसका ब्लर रेडियस हम कम करके 4 कर दे रहे हैं। उसके बाद आपको टिक पर क्लिक कर देना है। अब आपको ऊपर की तरफ जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा स्ट्रोक का, आपको इसको भी इनेबल्ड कर देना है।
उसके बाद आपको टिक पर क्लिक कर देना है। अब इतना हो जाने के बाद ये इमेज आपका पूरा रेडी हो चुका है। आपको इसको सेव करना है, तो इसको सेव करने के लिए ऊपर वाले सेव वाले आइकन पर क्लिक करना है। फिर आपको सेव एज इमेज पर क्लिक करना है और यहाँ पर डायमेंशंस अभी डिफ़ॉल्ट है, आपको इसको अल्ट्रा सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से अल्ट्रा सेलेक्ट करने के बाद आपको सेव टू गैलरी पर क्लिक कर देना है, तो ये इमेज आपके गैलरी में सेव हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, जिससे हमारी वीडियोस की notifications आप तक पहुंचती रहे। Thanks for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में।